हेलो दोस्तों, welcome to my channel Neha designs और मैं आपकी दोस्त Neha Alvi. आज के इस वीडियो में हम आपके लेके आए हैं ये ईयर वाला कैप। अब सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं तो आप अपने बेबी के लिए कैप बना सकते हो। देखिए इसमें हमारे दो ईयर हैं, हमने इसमें ईयर लगाए हैं और इसी के साथ देखिए ये हमारा जो कैप हमारा छः महीने से एक साल तक के बच्चे को आसानी से आ जाएगा। तो आज की हमारी वीडियो बनाना बहुत आसान है और इसके लिए हमने फैब्रिक अलग से भी हम इस फैब्रिक बाज़ार से नहीं लाए हैं, जो हमारा बचा हुआ फैब्रिक था हमने उसी का यूज़ किया है। तो चलिए हम इसकी कटिंग और स्टिचिंग शुरू करते हैं। और अगर आप बाज़ार से लाते हैं तो आधा मीटर कपड़े में आपका जो कैप है वो बनकर तैयार हो जाएगा। कैप बनाने के लिए हमने ये वाला फैब्रिक लिया है, ये हमारा मैचिंग का फैब्रिक है। तो चलिए इसका मेजरमेंट हम आपको बताते हैं। देखिए विड्थ है इसकी 6.5 इंच और यहाँ से इसकी लेंथ है हमारी 7 इंच। और सेम मेजरमेंट के हमने चार पार्ट कट किए थे, हमारे फोर पार्ट कट हुए हैं। ये हमारे दो हैं और ये हमारे दो, ये हमारे मैचिंग का फैब्रिक है, दोनों पार्ट हमने कट किए हैं। और इसके बाद देखिए हमारा ये वाला फैब्रिक है, इसको हमने कट किया है। थ्री इंच की हमारी विड्थ है और लेंथ है इसकी एट इंच की। और सेम मेजरमेंट के हमने दो पार्ट कट किए हैं, एक हमारा फैब्रिक है और एक हमारा ये वाला फैब्रिक है जो हमारा मैचिंग का फैब्रिक है। और उसके बाद हमारा ये वाला फैब्रिक है, इसका मेजरमेंट है हमारा फोर इंच इसकी विड्थ है और लेंथ है हमारी थर्टीन पॉइंट फाइव इंच। और इसके हमने दो फैब्रिक कट किए हैं, दोनों में से एक एक हमने फैब्रिक कट किया है। तो इसके बाद हमें क्या करना है, देखिए ये वाला जो हमारे पार्ट है इसको अभी हम रख देंगे और हम अपना ये वाला पार्ट लेंगे। यहाँ से हमारा सेवन इंच है, इस साइड से हमें इसको मार्क करना है। तो देखिए हम इसको मार्क कैसे करेंगे, यहाँ पर हम इसको मार्क करेंगे टू इंच पर। और इसके बाद देखिए यहाँ से हम इसको इस तरीके से वन पॉइंट फाइव इंच पर मार्क करेंगे। देखिए इस शेप में हमें ये मार्किंग करनी है और अभी जो हमने मार्किंग की है इसकी हम कटिंग करेंगे। चारों पार्ट हमारे चारों पार्ट हम कटिंग करेंगे। इस तरीके से हमें कटिंग करनी है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए ये वाला जो हमने फैब्रिक कट किया था इसकी हमारा मेजरमेंट है सिक्स इंटू ट्वेल्व इंच। देखिए यहाँ से थ्री थ्री इंच है और यहाँ से इसका मेजरमेंट है एट इंच। बट इसको हमें क्या करना है, देखिए सबसे पहले हम एक पार्ट लेंगे और इसको हम फोल्ड करेंगे। यहाँ से हम इसको थ्री पॉइंट टू इंच पर कट कर देंगे। और इसके बाद हमें यहाँ पर इसको मार्किंग करनी है, इसको फोल्ड कर लेंगे एक बार और इस तरीके से हमें इसके मार्किंग करने से कि हमारी एक लीफ की तरह बन जाए, पत्ती की तरह। और अब इसकी हम कटिंग कर देंगे। इस तरीके से कटिंग करनी है। और ये वाला जो हमारा पार्ट है इसकी भी हम कटिंग करेंगे। इस तरीके से हमारे चार पार्ट कट हुए हैं। तो देखिए हमारा जो कैप है हमारी उसकी कटिंग हो गई है। तो इसकी भी स्टिचिंग हम शुरू करते हैं। जी। और इसके बाद देखिए हमने ये लिया है, ये हमारे पट्टी के लिए यूज़ होगा। इसकी हमारी विड है टू वन पॉइंट, इसकी हमारी विड है टू इंच और लेंथ हमने इसकी यहाँ से रखी है ट्वेंटी इंच। अगर हमारी ये कम होगी तो हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो चलिए स्टिचिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमारा जो ये देखिए ये वाला जो हमारा पार्ट है येलो वाला, हम ये लेंगे, इसको हम हटाते हैं अभी, इसको हम यहाँ पर रखना है। देखिए इस साइड से हमें इसको रखना है, जिस साइड से मैंने सर्कल की तरह शेप में कट किया है, तो इस साइड से हम इसको रखेंगे और इनको अटैच करेंगे। हमने इसको तैयार कर दिया। हमें क्या करना है, वाला जो हमारा दूसरा पार्ट है इसको हम इस साइड पर अटैच करेंगे। इस तरीके से हमने इसको तैयार किया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको हम साइड पर रख देंगे। देखिए ये जो हमने कट की थी, हम दोनों में से एक एक लेंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे।
अब इसको हम यहाँ से पलट देंगे। रुक जाओ। इसको पलटने के बाद हम एक पैर गैप में इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। और सेम तरीके से हम दूसरे वाले भी तैयार कर लेंगे। इन दोनों को तैयार करने के बाद हमें क्या करना है, अपना ब्लू वाला जो हमारा ब्लू वाला जो पार्ट है हम वो लेंगे और उसको देखिए हम यहाँ पर इसको कट लगाएंगे। यहाँ पे हमने कट लगाया है, देखिए 4 इंच की दूरी पर हमने कट लगाया है। इसके बाद हमें क्या करना है, ये जो हमारे पार्ट हैं इसको हम इस तरीके से, इस तरीके से हम इसको फोल्ड करेंगे और इसको हम यहाँ पर रखेंगे और इसके ऊपर हम ये वाला पार्ट रखेंगे और इनको सिल देंगे।
देखिए ये वाला जो हमारा पार्ट है बनकर तैयार है। इस तरीके से हमने यहाँ पे इनको लगाया, ये हमारे कान की तरह बनेंगे। और उसके बाद हमें क्या करना है, हम ये वाला पार्ट लेंगे और देखिए जो हमारा येलो वाला पार्ट है हम इसको लेंगे। देखिए दोनों राइट साइड को मिला लेंगे और यहाँ से बिल्कुल इक्वल है हमारा। और यहाँ पर अब लगाएंगे सिलाई। यहाँ से इसको सिलने के बाद हम इसको पलट देंगे। अब यहाँ पर भी हम एक पैर गैप में सिलाई लगाएंगे फिनिशिंग के लिए। अब नीचे पे हम एक सिलाई लगाएंगे। इसके बाद देखिए हमने मैचिंग की पट्टी ली है, हमने येलो कलर की ली थी वो हमने हटा दी है, उसकी जगह हमने ये ब्लू वाली ली है। तो इसको हम डबल फोल्ड करेंगे और इसको आप ये जो हम पट्टी यूज़ करेंगे अपने बेबी के अकॉर्डिंगली, हमने इसको बाजू एक्स्ट्रा थी उसको हमने कट कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको रखेंगे हम रॉन्ग साइड, देखिए इस साइड पर हम इसको रखेंगे और इसके साथ अटैच कर देंगे। इसको अटैच करने के बाद हम इसको पलटेंगे और यहाँ से इसको जो हमारी एक्स्ट्रा पाइपिंग है इसको फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। और अब इस साइड से भी हम इसको सिल देंगे।
दोस्तों हमारा ईयर कैप बनकर तैयार है। आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और bell icon को क्लिक करना ना भूलें, जिससे कि आप हमारी आने वाली किसी भी नई वीडियो को मिस ना कर सके। फिर मिलेंगे आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।